हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे LLB 4th semester के Paper 1 के बारे में। Paper 1 है आपका Law of Evidence। तो Law of Evidence से रिलेटेड, अ, इस वीडियो में आपको 25 multiple choice questions मिलने वाले हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए, साथ में बेल ऑन कर लीजिए notification पाने के लिए, और अपने मित्रों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो में टाइम कम होगा और क्वेश्चंस ज़्यादा होंगे, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, टाइम बहुत बड़ी वीडियो नहीं बनाएंगे हम, वीडियो शॉर्ट रहेगी, मतलब छोटी ही वीडियो रहेगी, लेकिन आपको मैक्सिमम, उम, क्वेश्चंस मैं आपको वीडियो के माध्यम से दूंगा, ठीक है। तो अगर अभी तक subscribe नहीं किया चैनल को subscribe करिए, और लाइक नहीं किया तो लाइक करिए। चलिए बात करते हैं क्वेश्चंस की। पहला क्वेश्चन क्या कहता है? पहला क्वेश्चन कहता है निम्न में से किसी व्यक्ति की ख्याति क्या है। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, सी में आप टिक लगा लीजिए। मतलब निम्न में से किसी व्यक्ति की ख्याति क्या है, एक तथ्य है, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे की। क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या कहता है? ऐसे कोई भी तथ्य जिन्हें एक पक्षकार द्वारा अभिकथित किया जाता है तथा दूसरे पक्षकार द्वारा अस्वीकार किया जाता है वह है। तो क्वेश्चन नंबर दूसरे में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, वो जो है एक विवादक तथ्य है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीसरे की बात कर रहे हैं हम। क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या कहता है? किसी मनुष्य ने अमुक शब्द कहे, यह निम्न में से क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, एक तथ्य है। क्या है? एक तथ्य है, ठीक है, याद कर लीजिए। और, अ, मैं बता दूं आपको, अभी तक subscribe नहीं किया चैनल को subscribe जरूर करिए, और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करिए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर तीसरे में आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर चार क्या कहता है कि ए की हत्या बी अभियुक्त है, उसके विचारण में कौन से विवादक तथ्य हो सकते हैं। तो भाई क्वेश्चन नंबर चार में आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, एक और तीन, एक और तीन में जो कहा गया है वही सत्य है, ठीक है। एक में कहा गया ए ने बी की हत्या की, और तीन में कहा गया ए को बी से अचानक और गंभीर प्रकोपन मिला, ठीक है। तो यहाँ पर आपका एक और तीन सही है, ठीक है। तो इसका मतलब क्वेश्चन नंबर चार में आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कहता है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 के अधीन निम्न में से कौन सा सुसंगत तथ्य है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच में आपका यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, यहाँ पर आपका विधिक रूप से सुसंगत होना चाहिए।
विधिक रूप से सुसंगत होना चाहिए। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है कि ऐसी कोई वस्तु, वस्तुओं की अवस्था या वस्तुओं का संबंध जो इंद्रियों द्वारा बोधगम्य हो, वह निम्न में से क्या है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपका यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, तथ्य है। ठीक है, क्या है? तथ्य है। वह निम्न में से क्या है? तो वो तथ्य है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपका सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है ऐसी मानसिक दशा, ऐसी मानसिक दशा जिसका ज्ञान किसी व्यक्ति को हो वह, ठीक है, तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, तथ्य है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने वाले हैं। ठीक है, तो आप तैयार करते चलिए और वीडियो को शेयर करते चलिए। ठीक है, और वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है यहाँ पर, इनमें से कौन भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर की धारा तीन में परिभाषित नहीं है? ठीक है, तो आपको क्वेश्चन नंबर आठ में बताना है, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, संस्वीकृति। ठीक है, परिभाषित नहीं है तो संस्वीकृति जो है परिभाषित नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नौ की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक तथ्य है? तो क्वेश्चन नंबर नौ में आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, ये सभी जो है एक तथ्य हैं। ठीक है, गीता की बड़ी इज्जत है, राम ने श्याम से जाने को कहा, राम ने एक गाय देखी। ठीक है, तो ये सारे तथ्य हैं। ठीक है, तो मतलब ये सभी क्वेश्चन नंबर नौ में डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है, इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों को धारा तीन में कब शामिल किया गया? तो क्वेश्चन नंबर दस में आपका यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, सत्रह अक्टूबर दो हजार, सत्रह अक्टूबर दो हजार, सत्रह अक्टूबर दो हजार। क्वेश्चन नंबर दस में आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं, इनमें से कौन दस्तावेज नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर इलेवन में डी ऑप्शन सही है कि उत्कीर्ण लेख युक्त धातु का एक टुकड़ा जिसका प्रयोग घातक चोट कारित करने के लिए किया गया हो। ठीक है, तो ये जो है दस्तावेज नहीं है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपका डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। ठीक है, बात करते हैं, यहाँ पर नीचे की लाइन नहीं दिख रही है आपको। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कहता है, धातुपट्ट या शिला पर उत्कीर्ण लेख क्या है? तो धातुपट्ट या शिला पर उत्कीर्ण लेख जो है दस्तावेज है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बारह में आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है।
बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इनको तैयार करते चलिए आप, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की, इनमें से कौन दस्तावेज के अंतर्गत नहीं आता है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तेरह में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, टेलीफोन वार्ता। ठीक है, कौन? टेलीफोन वार्ता, ये जो है दस्तावेज के अंतर्गत नहीं आता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कहता है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम अट्ठारह बहत्तर किस तिथि से लागू हुआ है? तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम किस तिथि से लागू हुआ है? पंद्रह नंबर का आपका यहाँ पर बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, एक सितंबर अट्ठारह सौ बहत्तर। ठीक है, एक सितंबर अट्ठारह सौ बहत्तर। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की। क्वेश्चन नंबर सोलह कहता है कि निम्न में से, ठीक है, निम्न में से कौन सी विधि भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के अंतर्गत साक्ष्य विधि है? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सोलह में आपका यहाँ पर और ऑप्शन नहीं दिख रहे हैं सोलह में। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर सोलह में आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, प्रक्रिया विधि। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सोलह में आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कहता है, निम्न में से साक्ष्य विधि है। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, ए में आप टिक लगा लीजिए, लेक्स फोरी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। ठीक है, ये पेपर में आने वाले हैं आपके, तो इनको आप तैयार करते चलिए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन की बात करते हैं। एटीन कहता है साक्ष्य अधिनियम में कितने अध्याय एवं धाराएं हैं? ठीक है, तो मैं बता दूं आपको, अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करिए और सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने मित्रों के साथ। क्वेश्चन नंबर एटीन का कौन सा ऑप्शन सही है, देखिए इसमें आपको ऑप्शन दिखाते हैं हम। क्वेश्चन नंबर एटीन में आपका यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, एक सौ सड़सठ धाराएं एवं ग्यारह अध्याय हैं। ठीक है, अठारह नंबर में आपका डी ऑप्शन सही है, मतलब साक्ष्य अधिनियम में जो है कितने अध्याय एवं धाराएं हैं, तो एक सौ सड़सठ धाराएं और ग्यारह अध्याय हैं। ठीक है, याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की, नाइनटीन की। तो किसी पदार्थ पर अक्षरों, अंकों या चिन्हों द्वारा अभिव्यक्त या वर्णित कोई विषय जो उस विषय के अभिलेखन के प्रयोजन से उपयोग किए जाने को आशायित है या फिर उपयोग किया जा सके, वह इनमें से क्या होगा? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में आपका यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, वह जो है यहाँ पर दस्तावेज होगा। ठीक है, आपको सारे ऑप्शन दिखा देता हूँ क्वेश्चन नंबर नाइनटीन के सारे ऑप्शन देख लीजिए। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कहता है, कोई भी तथ्य जिसमें प्रमाणकारी बल हो यह कथन है। ठीक है, आपको कथन बताना है कि कोई भी तथ्य जिसमें प्रमाणकारी बल हो। याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, बाईस, सॉरी बीस नंबर क्वेश्चन चल रहा है आपका, तो बीस नंबर में आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। यहाँ पर सामंड का है ये कथन। ठीक है, कोई भी तथ्य जिसमें प्रमाणकारी बल हो ये कथन सामंड का है। याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बात करते हैं question number twenty one. Question number twenty one क्या कहता है, निम्न में से कौन एक नक्शा या प्लान है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आप तैयार करते चलिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले हैं आपके एग्जाम में। ठीक है, और Fourth semester के एग्जाम नवंबर में होंगे। मैं अगर आप लोग जो है नहीं देखें नोटिस वाली वीडियो तो उस वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से देख लेना नोटिस। ठीक है, तो मैं बात कर रहा था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की। ट्वेंटी वन क्वेश्चन क्या कहता है, निम्न में से कौन एक नक्शा या प्लान है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है, मतलब एक नक्शा या प्लान है वो दस्तावेज है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस की। क्वेश्चन नंबर बाईस क्या कहता है, आर्मीनिया प्रेसुमंटर राइट is एक्टा सूक्ति का अर्थ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। ठीक है, तो 22 का आपका यहाँ पर डी ऑप्शन सही है। एक्चुअली यहाँ पर आपके ऑप्शन नहीं दिख रहे हैं तो मैं आपको ऑप्शन पहले दिखाता हूँ। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 22 में आपका डी ऑप्शन सही है, सभी तथ्यों को उचित अवधारित किया जाना। ठीक है, ये जो है सभी तथ्यों को उचित अवधारित किया जाना, ये जो है आर्मेनिया प्रेसुमंटर राइट is एक्टा सूक्ति का अर्थ है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 22 में आपका डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 23 मतलब 23 की। क्वेश्चन नंबर 23 क्या कहता है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 अधिनियमित हुआ था। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 23 में आपका यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, ए में आप टिक लगा लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। ठीक है, तो वीडियो को फटाफट शेयर करते रहिए अपने मित्रों के साथ, ताकि आप, आपके मित्र लोग भी तैयार कर सकें। ठीक है, तो 15 मार्च 1872 भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 अधिनियमित हुआ था, तो वो 15 मार्च 1872 से अधिनियमित हुआ था। ठीक है, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की। क्वेश्चन नंबर 24 क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा असत्य कथन है। आपको असत्य कथन बताना है, तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। यहाँ पर कहा गया है कि यह की, यह कि किसी मनुष्य की अमुक्त ख्याति है, यह तथ्य नहीं है, ठीक है। तो ये एक असत्य कथन है, मतलब गलत कथन है, ठीक है। लेकिन बी सी डी में जो कहा गया है वो सत्य कथन है, ठीक है। यह कि किसी मनुष्य की अमुक शब्द कहे एक तथ्य है, यह कि कोई मनुष्य अमुक राय रखता है एक तथ्य है, यह कि किसी मनुष्य ने कुछ सुना या देखा है एक तथ्य है, ठीक है। लेकिन यह कि किसी मनुष्य की अमुक, अ, अमुक्त ख्याति है और यह तथ्य नहीं है, तो यह कथन जो है असत्य है। तो इसका मतलब 24 में आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की। सारे ऑप्शन नहीं दिख रहे हैं, अब दिखने लगे हैं। तो क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन नंबर 25 में क्या कहता है कि साक्ष्य से अभिप्राय उन समस्त विधिक तथ्यों से है जिनके द्वारा किसी तथ्य को सिद्ध या असिद्ध करने का प्रयास किया जाता है। यह कथन किसका है? आपको कथन बताना है कि ये कथन किसका है भाई, जो कि साक्ष्य से अभिप्राय उन समस्त विधिक तथ्यों से है जिनके द्वारा किसी तथ्य को सिद्ध या असिद्ध करने का प्रयास किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 25 में आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ये कथन जो है वो आशबर्न का है, ठीक है। किसका है? आशबर्न का है, ठीक है। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने मित्रों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल ऑन कर लीजिए notification पाने के लिए, ताकि आपको समय से वीडियोज़ मिलती रहें और आप वीडियो टाइम से देख सकें, ठीक है। एक्चुअली हमारा एग्ज़ाम था इसलिए जो है थोड़ा सा बीच में आपको वीडियो न, नहीं मिली, इसके लिए जो है, ए, आप सपोर्ट किए हमें, ठीक है। आप लोगों को कमेंट नहीं आया कि सर अभी वीडियोस नहीं मिल रही हैं, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, ठीक है। आप लोगों को जो है वीडियो अब कंटिन्यू मिलेगी। एक्चुअली हमारा एग्जाम था इसकी वजह से थोड़ा सा बीच में रुक गया था, ठीक है, मतलब वीडियो नहीं मिली आपको, ठीक है। लेकिन अब आपका कंटिन्यू हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जो है अपने एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से करें, आप लोगों को वीडियो कंटिन्यू मिलेंगी, ठीक है। तो वीडियो को अभी लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और अपने मित्रों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अब जो है आपको क्वेश्चंस ज़्यादा मिलेंगे और वीडियो की टाइमिंग कम होगी, ठीक है। तो चलिए अब हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।